नमस्कार, जोहार आदाब, मैं हूं आपका आज़ाद और आप देख रहे हैं Johar News. हमारे पीछे एक परिवार आप देख रहे हैं। अ, ये परिवार पिछले दो साल से लगातार परेशान है। क्यों परेशान है? क्योंकि जिस मकान में ये जो रह रही है, तमाम जो परिवार रह रहे हैं, इसके छोटे छोटे बच्चे रह रहे हैं, तमाम जो परिवार के सदस्य जो रह रहे हैं, इसी मकान में रह रहे हैं। लेकिन ये मकान जो आप देखेंगे तो ये मकान खंडहर में लगभग तब्दील हो चुका है और यह मकान कभी भी ढह सकता है और यहाँ पर रहने वाले तमाम वो लोग की जो जान है जोखिम में पड़ा हुआ है, कभी भी इसके जान माल की हानि हो सकती है। लेकिन ये तमाम परिवार लगातार यहाँ पर एक संचालित Post office से गुहार लगा रही है लगातार दो सालों से कि ये मकान कब खाली कर दे ताकि हम लोग इस मकान को तोड़ करके नया मकान बनाएंगे। लेकिन इसके जो गुहार को नज़रअंदाज लगातार किया जा रहा है और परेशानियां तमाम इन लोगों को हो रहा है। क्या कुछ मामला है, हम आइए उसके जो यहाँ के जो रहने वाली तमाम जो महिलाएं हैं, लोग हैं, उनसे पूछते हैं क्या दिक्कत है। क्या पहले नाम हुआ आपका?
मेरा नाम अलका देवी है।
ये मकान किसका है?
ये मकान हम ही लोग का है, लेकिन मेरे ससुर का था, बंसी बंसीधर भगत। उसके बाद आरती देवी, उसके बाद ख़त्म हो गई उन लोग, तीनों बापू तीनों बापूत ख़त्म हो गई।
ये तो पूरा खंडर हो गया, गिर गार रहा है घर तो किस
उसके बाद हम लोग पांच भाई हैं, लेने के लिए तैयार हैं, लेकिन Post office के कारण ये खाली नहीं हो रहा है। इतना इतना बार हम लोग अप्लीकेशन दिए, सब कुछ दिए, लेकिन कोई सुनवाई नहीं है। यहाँ आते हैं सब लोग, बोलते हैं यहाँ से कुछ नहीं होगा और भेज देते हैं वहाँ। देवघर गए, बहुत जगह गए, लेकिन इसका कोई सुनवाई नहीं। आज जाएगा, बिहान जाएगा, झंडा ऊंचा नहीं होगा, ये सब बहुत लोग ये लोग बोले, लेकिन हम लोग को कोई सुनवाई नहीं सुना जा रहा है।
तो आप लोग कैसे रहते हैं? तो खंडर हो गया घर तो कभी गिर जाएगा।
हम लोग का तो हम लोग का टाका पड़ गया है, माथा फूट गया है, फिर भी Post office के चलते हम सरकारी चीज़ है, उसके कारण दबदबा के कारण हम लोग नहीं कुछ कर सकते हैं, इसी के कारण।
ये Post office भी तो जर्जर हो गया नहीं?
और नहीं तो अगर सरकारी नहीं रहता तो हम कब तक कान पकड़ के सबको निकाल के बाहर कर देते।
तो आप लोग जब मिलते हैं, ये बताइए, घर में डर लगता है कि नहीं आपको?
हाँ, रात में जब सोते हैं बाल बच्चा को लेकर के तो भयंकर डर लगता है। चट्टान गिर जाता है।
कितना सदस्य रहते हैं यहाँ पर?
यहाँ यहाँ पर हम हम लोग कम से कम उनतीस गो सदस्य हैं।
ये खंडर में रहते हैं।
जी हाँ, और और नीचे का डाकघर का जो भी नीचे का जितना भी पदाधिकारी है, इनका कोई गलती नहीं है। मेन इसमें है एसपी साहब देवघर और सुपरिटेंडेंट साहब।
सुपरिटेंडेंट।
ये लोग जब तक आदेश इनको नहीं करेंगे, ये लोग बेचारा कोई भी काम करेंगे कैसे? ये लोग को भी देख करके हम लोग को दा, उनको दया लगता है कि नहीं मकान खाली कर दिया जाए। पोस्टमास्टर साहब बोले कि मकान के बदला मकान हमको दे दीजिए, तो देखिए सर बगल में मकान के बदला मकान भी दे रहे हैं इनको हम, कि आप वहाँ छः महीना शिफ्ट कर जाइए, हम बना लेंगे मकान, फिर आकर के यहाँ पर आप शिफ्ट हो हो जाइएगा। फिर भी सुपरिटेंडेंट के पास हम लोग पूरा फैमिली दस दिन लगातार, एक महीना में दस दिन गए और दस दिन आए, कोई सुनवाई नहीं।
और अभी नौ गो रूम लिए हुए हैं, अट्ठाईस सौ रुपया हमको मिल रहा है, वो भी पैसा नहीं मिल रहा है अभी।
कितना दिन से नहीं मिला है?
मोटा मोटी अढ़ाई साल से नहीं मिला है।
देखिए, ढाई साल से जो मकान का जो किराया मिलना चाहिए वो ढाई साल से नहीं मिल रहा है। लेकिन उसी परिस्थिति में यहाँ पर तमाम जो है डाकघर के कर्मी भी काम कर रहे हैं। आप भी इसी घर में रहते हैं, क्या नाम हुआ?
जी नैन्सी कुमारी।
तो क्या दिक्कत हो रहा है इसे आप लोग को?
पूरा घर जर्जर हो गया है। हम लोग दस एक परिवार में दस लोग सदस्य रहते हैं जो कि एक रूम में गुजारा गुजर बसर करना पड़ता है। अपना सामान रहते हुए भी हम लोग ना घर बना पा रहे हैं और ना सही ढंग से रह रह पाते हैं। हर जगह सांप बिच्छा गंदगी चाप गिरता है पूरा छत गिर चुका है।
जब Post office भी का भी स्थिति यही है कि वो भी जर्जर।
Post office का भी स्थिति यही है। वो दादाजी दो दो रूम बनवा दिए हैं जिसके कारण थोड़ा सा आगे का रूम ठीक है बाकी बात पीछे का रूम सारा गिर चुका है।
चलिए, ढाई साल से लगभग इस तमाम जो है यहाँ पर जो मकान मालिक है उसे पेमेंट भी नहीं मिल रहा है, लेकिन Post office की भी स्थिति वो जर्जर है। हम अब यहाँ पर जो काम कर रहे हैं पोस्ट मास्टर साहब से बात करेंगे। सर, कौन है पोस्ट मास्टर साहब? एक मिनट सर, जरा बात करें। सर, पोस्ट मास्टर साहब कौन हुए? सर आप हुए क्या? सर थोड़ा सा ये बताइए सर कि लगातार यहाँ के जो फैमिली है वो आप लोग से गुहार लगा रहा है कि खाली कर दीजिए, तोड़ के नया घर बनवाएंगे, तो कहाँ दिक्कत हो रही है? आप लोग किस माहौल में काम कर रहे हैं? यहाँ भी तो जर्जर हो गया पूरा, लगता कभी गिर जाएगा, डर लगता है कि नहीं आप लोग को?
जी। डर डर के तो काम कर रहे हैं। अब देखिए सब जगह से एप्लीकेशन मंगाया गया है अब आगे प्रोसेस हो रहा है।
तो आप लोग किस तरह काम कर रहे हैं? आप लोग का जान का अपना सुरक्षा के लिए?
अब क्या कर सकते हैं हम लोग का काम है करना तो पड़ेगा कहीं भी।
अच्छा, यहाँ जो तमाम जो फैमिली जो रह रहा है उस पर कुछ भी दया आता है कि नहीं आप लोग को?
तो हम लोग के हाथ में नहीं है तो दया करके हम लोग क्या कर सकते हैं? सरकारी चीज़ है हम लोग उठा के कहीं ले नहीं जा सकते हैं।
नहीं, आप लोग तो कमिटमेंट किए थे कि आप लोग दिसंबर में खाली कर देंगे, तो फिर किसने किया था?
जब तक आदेश नहीं हम लोग कमिटमेंट नहीं किए थे। नहीं इसका जानकारी नहीं है। हम लोग तो कमिटमेंट नहीं किए कि दिसंबर में हम लोग यहाँ से निकलेंगे।
तो इस लोग कमिटमेंट जो कब किया, कब किया गया था कि खाली कब कमिटमेंट किया गया था?
जब मैं दिसंबर में गई थी तो सर ने मुझे बोला कि चिंता मत करो, मैं दस दिन का मोहलत लेती हूँ तुमसे और मैं खाली कर दूँगी।
हम्म।
पर अभी तक मेरा कोई सुनवाई नहीं हुआ। सुपरिटेंडर मैं कम से कम नहीं तो एक एक साल में दौड़ी हूँ उनके पास, पर वो लोग मेरे कोई सुनवाई ही नहीं किए।
सर ये कह रहे हैं सुपरिटेंडेंट दिसंबर में खाली गया, ऐसा कोई आपको जानकारी है क्या?
ऐसा कोई जानकारी नहीं है। अभी अखबार में भी
अच्छा, आप लोग पहल कर रहे हैं कि नहीं इसको खाली करवाने के लिए? आप लोग भी तो स्थिति देख रहे हैं यहाँ का।
घर के लिए एप्लीकेशन मंगाया गया है अब ऊपर से प्रोसेस हो रहा है।
हाँ, कब ये एप्लीकेशन डालें आप?
ये आपका अंतिम तिथि सत्रह तक था सत्रह जनवरी तक है? सत्रह जनवरी तक था अंतिम तिथि। हाँ पेपर में भी दिया गया था सत्रह जनवरी तक अंतिम तिथि था अब जितना एप्लीकेशन गया उस पर प्रोसेस चल रहा है।
चलिए, बहरहाल स्थिति कुछ भी हो, लेकिन स्थिति इस मकान का जो है ज़्यादा ठीक नहीं है। हम आपको इस डाकघर के अंदर की स्थिति दिखाएंगे कि यहाँ पर जो तमाम जो कर्मी काम कर रहे हैं वो भी किस माहौल में काम कर रहे हैं। स्थिति देख लीजिए, इतना जर्जर हो चुका है कि यहाँ के कर्मियों के लिए उतनी सुरक्षित नहीं है। तो यहाँ पर जो तमाम जो लोग रहते होंगे वो किस तरह से रह रहे होंगे आप सोच सकते हैं। अब देखने वाली बात है कि तमाम लोग जो है इस इस मकान में जो रहने वाले तमाम सदस्य हैं उनकी हालत क्या होगी कि तमाम जो स्थितियाँ जो है वो दिखा रहे हैं हम अंदर के Post office की। ये, ये Post office देख लीजिए, ये Post office यहाँ पर भी संचालित हो रही है और पूरा जर्जर हो चुका है। और इस यहाँ यहाँ का जो मकान मालिक है लगातार वो गुहार लगा रहा है, लगा रहे हैं सुपरिटेंडेंट से, तमाम जो Post office के जो एम्प्लॉय हैं, पदाधिकारी हैं कि मकान को खाली कर दीजिए ताकि इस मकान को तोड़ करके हम नया मकान बनाएं और ताकि अपने बाल बच्चों को हम सुरक्षित रख सकें। लेकिन कहीं ना कहीं सुरक्षा के दृष्टिकोण से उसका परिवार भी खतरे में है और यहाँ पर Post office में काम करने वाले कर्मी भी वो भी खतरे के निशान में है, क्योंकि ये भवन कभी भी गिर सकता है। आप स्थितियाँ देख सकते हैं कि ये छत जो है लगभग लगभग जर्जर हो चुका है। इसका जो चाप चाप है, जो ढलाई है, वो छड़ को छोड़ चुका है और वो गिर रहा है। दुर्घटना भी कई बार हुआ है, सर भी फटा है, टाका भी लगा है। आप लोग का सर उर भी फटा कभी क्या?
हाँ हाँ सर फटा है हम लोग का।
है?
हम लोग का सर फटा है उनका कंप्यूटर भी फूटा है।
कंप्यूटर फटा है।
फूटा है तब हमारे ससुर जी ने एक बार रिपेयरिंग कर दिया मकान को। लेकिन फिर हम लोग इससे ज़्यादा हम लोग का मकान पीछे क्षतिग्रस्त है।
अच्छा, इस
हम लोग को पता नहीं तो चलता है कल का सुबह हम लोग देख पाएँगे कि नहीं देख पाएँगे। ये नौबत हमारे घर की है।
चलिए, ऐसा नौबत है कि कल का सुबह देख पाएंगे कि नहीं देख पाएंगे। Post office का एक कंप्यूटर भी टूट गया, सर भी फटा है, लेकिन आखिर जो Post office के जो एम्प्लॉय है, जो वरीय पदाधिकारी हैं, सुपरिटेंडेंट साहब हैं, आखिर क्या सोच रहे होंगे, क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं पता नहीं। और जो ये तमाम जो गरीब लोग हैं, क्या स्थिति में यहाँ पर रह रहे हैं, इसकी स्थिति भी देखें, उनतीस परिवार रह रहे हैं, एक जानवर की तरह यहाँ पर जो रहना होता है वो रह रहे हैं। ये लोग भी चाह रहे हैं कि यदि इस मकान को हम लोग तोड़ दें, नया मकान अगर किसी तरह से मिलेगा बनाएंगे, ना ये मकान खाली हो पा रहा, ना ये लोग तोड़ पा रहे हैं, ना ये लोग कहीं जा पा रहे हैं। स्थिति ऐसी बनी हुई है कि किसी भी दिन एक बड़ा दुर्घटना घट सकता है, तब लोग केवल हाथ मलने का काम करेंगे और कुछ नहीं। बहरहाल क्या होता है आगे देखिए, बने रहिए आप लोग Johar News के साथ।
तो पैसा पैसा नहीं ना नहीं ना उसको भेजा।
धन्यवाद।